Hello guys, welcome back to power drag. आज मैं आपको दिखाऊंगा हर टाइप की कार जो लगभग लगभग छः लाख रुपए से लेकर बारह तेरह लाख रुपए के बजट के अंदर आ जाएगी एक्स शोरूम, जिसके अंदर HATCHBACK भी होगी, एसयूवी भी होगी, सेडान भी होगी, तो मोस्ट प्रोबेबली हर टाइप की कार होगी। और इस वीडियो के मैं और भी पार्ट्स निकालूंगा जिसमें कि आपको काफ़ी सारी कार्स दिखा दूंगा, जिससे कि आपका भी लगे कि हाँ यार मेरे बजट के हिसाब से और मेरी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ये गाड़ी बेस्ट है, तो आप ले सकेंगे। तो ज़्यादा बातचीत नहीं करते, फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अच्छा लगे तो आप लाइक कर देना। लगभग आज की वीडियो हम छः से सात गाड़ियाँ देखने वाले हैं, तो चलिए फिर फटाफट से करते हैं आज के इस वीडियो को हम start. Number first car is Force Gurkha. Basically देखो, गोरखा और महिंद्रा थार ये एक जैसी सी टाइप की आप इन्हें एसयूवी कह सकते हैं। दोनों ही गाड़ियाँ ऑफ रोडिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा मशहूर हैं, बट अगर मैं फ़ैन फॉलोइंग की बात करूं तो गोरखा की अलग है और थार की तो नेक्स्ट लेवल की है, जो आपको उसकी सेल्स फिगर से पता चली जाएगी। अगर आप इंतज़ार कर रहे हैं फोर्स की नई वाली जो गोरखा ऑटो एक्सपो के अंदर फोर्स ने शोकेस करी थी उसको लेने का, हाल ही में कुछ दिनों पहले इसके काफ़ी सारे स्पाई शॉट्स भी आए थे और देखने में गाड़ी अच्छी भी लग रही है। जो इसका अंदर आपको फ्रंट के अंदर राउंड शेप में एलईडी डीआरएल ऑफर करा है कंपनी ने, वो काफ़ी एक अच्छी सी लुक दे रहा है निकाल के सामने से। तो आप इस गाड़ी को ले सकेंगे 2021 के आखिर तक। अभी जो इसके स्पाई शॉट्स हैं उनके अंदर गाड़ी को कई बार टेस्टिंग के दौरान भी देखा गया है एंड इसके अंदर आपको फाइव सीटिंग की लेआउट देखने के लिए मिलेगी। हालांकि ये ऐसी गाड़ी नहीं है जिसको हर बंदा लेना प्रेफर करता है, बट अगर आप थोड़ी ऑफ रोडर टाइप गाड़ी लेना पसंद करते हैं तो आपके लिए ये एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। हालांकि मैं थार को और इसको कंपेयर नहीं कर रहा हूँ, बट थार की फ़ैन फॉलोइंग अलग ही है, वो थोड़ी सी इससे मेरे हिसाब से बेटर है। इंजन की अगर बात करें तो इसके अंदर आपको लगभग लगभग छब्बीस सौ सीसी का सिर्फ एक डीजल इंजन देखने के लिए मिलेगा। बी एस सिक्स कंप्लाइंट इंजन होने वाला है। फाइव स्पीड की मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ट्रांसमिशन आएंगी। फीचर वाइज भी इसके अंदर आपको सब कुछ मिल जाएगा। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल हो या फिर आपका क्रूज कंट्रोल हो, इंफोटेनमेंट सेवन इंचेस तक की आएगी एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले की कनेक्टिविटी के साथ। ओवरऑल अगर डिज़ाइन की बात करी जाए तो डिज़ाइन वाइज तो देखने में देखो ठीक लग रही है, बहुत अच्छी भी नहीं कह सकते, बहुत बेकार भी नहीं कह सकते। वहीं पर अगेन एक बार थार से कंपेयर करें तो ऑब्वियसली थार की जो लुक्स है न्यू वाली की वो नेक्स्ट लेवल की है। इस गाड़ी के अंदर भी आपको four by four off roading capabilities मिलेंगी। अगर आप कोर ऑफ रोडिंग करना पसंद करते हैं तो आपके लिए ये एक बहुत बढ़िया ऑप्शन रह सकता है, क्योंकि गाड़ी का फ्रंट का डिपार्चर एंगल या फिर पीछे का आप, आप लोग कह सकते हैं कि अप्रोच एंगल जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, जिसमें कि आपको ऑफ रोडिंग के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा हेल्प हो जाने वाली है। बाकी गाड़ी के अंदर आप लोगों को नॉर्मली वाली आपको जो की आती है फिजिकल वो देखने के लिए मिलेगी, कीलेस एंट्री वगैरह इसके अंदर आना मुश्किल है। बाकी आपको रेस्ट सारी चीज़ें देखने के लिए मिल जाएंगी, चाहे वो फोर बाय फोर हो या फिर फाइव सीटिंग की लेआउट हो, automatic climate control, mobile phone connectivity के फीचर्स जैसी आपको इसके अंदर सारी चीज़ें ऑफर कर दी जाने वाली हैं। प्राइसिंग की अगर एक बारी बात कर लें तो कहीं ना कहीं इसका एक्सपेक्टेड प्राइस है टेन लाख रुपीज़ के आसपास एक्स शोरूम। बाकी गाड़ी जब लॉन्च होगी फिर हर वेरिएंट के हिसाब से जो प्राइसिंग होगी वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। अब देख लेते हैं सेकेंड कार।
Second car is Kia Picanto. Basically आप लोग जानते ही होंगे कि किया आज की डेट में कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है और इंडियन मार्केट के अंदर काफ़ी मशहूर नाम भी बन चुका है। किया ने मशहूर सेगमेंट्स के अंदर तो अपनी गाड़ियों को उतारा, जहाँ पे लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद भी करा है। अब की बार किया का टारगेट है एंट्री लेवल की एक HATCHBACK, जो कहीं ना कहीं पर राइवल करेगी आपकी टाटा टियागो, मारुति सुजुकी स्विफ्ट जो कि सेगमेंट किंग गाड़ी है, और दूसरा ह्युंडई ग्रैंड आई टेन जैसी गाड़ियों के साथ। फोर्ड फ्री स्टाइल और फीगो भी इसी सेगमेंट के अंदर आ जाती हैं। बट अगर इसके मैं मेन कॉम्पिटिशन की बात करूँ तो वो रहने वाला है मारुति सुजुकी स्विफ्ट के साथ। ये हर चीज़ में स्विफ्ट को बीट कर देगी, चाहे वो इसकी बिल्ड क्वालिटी हो, चाहे इसके अंदर आने वाले फीचर्स हो, चाहे इसके अंदर काफ़ी सारे इंजन ऑप्शंस हो। स्विफ्ट को सिर्फ एक ही चीज़ जिताएगी, जो है लोगों का ट्रस्ट, जो है लोगों का विश्वास। बट फिर फीचर्स और नए प्रोडक्ट के सामने लोग भी कहीं ना कहीं पे फिसल जाते हैं, जिसका आप एग्जांपल देख सकते हैं किया सोनेट जीता जागता आपके सामने है, और दूसरा सेल्टॉस भी देख सकते हैं। तो अगर आप सोचते हैं कि आपको किया की पिकांतो परचेज करनी है तो ये इंडिया के अंदर 2022 में लॉन्च करी जाने वाली है। वहीं पे अगर इसके अंदर आने वाले इंजन्स की बात करूँ तो 1.0 लीटर का turbo, 1.2 litre naturally aspirated petrol और 1.5 लीटर डीजल भी ऑफर करा जाने वाला है। ट्रांसमिशन इसमें 5 speed manual, 6 speed IMT, automatic और डीसीटी भी ऑफर करी जाने वाली है। इंफोटेनमेंट 8 इंचेस का रहेगा और इस गाड़ी के ऊपर आप कहेंगे तो मैं एक डिटेल वीडियो भी बना दूंगा। फीचर्स की बात करी जाए तो flat bottom steering wheel, steering mounted control, wireless Android Auto, Apple CarPlay, inbuilt navigation, UVO connectivity सिर्फ और सिर्फ टॉप वेरिएंट के अंदर, और क्रूज कंट्रोल जैसे तगड़े फीचर्स इसमें आने वाले हैं। फर्स्ट इन सेगमेंट इसके अंदर आपको मतलब सनरूफ भी मिल जाएगी, जो कि इस सेगमेंट की कोई और गाड़ी ऑफर नहीं करती है। तो ये सारी चीज़ें इसे सेगमेंट की गाड़ी बना सकती हैं। अब देखो इंडियंस का किसके ऊपर ट्रस्ट ज़्यादा रहेगा, स्विफ्ट के या फिर पिकांतो के, तो ये एक देखने वाली चीज़ बनने वाली है। अब चलते हैं आगे, देख लेते हैं आज की लिस्ट की हमारी नेक्स्ट कार और जो इसकी प्राइसिंग रहेगी। स्टार्टिंग प्राइस मान के चलो साढ़े पाँच लाख रुपए से लेकर टॉप एंड वेरिएंट साढ़े आठ लाख रुपए तक एक्स शोरूम आपको मिल जाएगा। Next car is Mitsubishi Xpander. आप लोग जानते ही होंगे कि यार देखो मित्सुबिशी एक काफ़ी अच्छी कंपनी है एंड इनकी जो कार्स आती हैं काफ़ी तगड़ी होती है, जिसका एक सबसे बड़ा एग्जांपल है पजेरो स्पोर्ट्स। एक काफ़ी बढ़िया गाड़ी है और काफ़ी लोग उस गाड़ी के फ़ैन भी होंगे और फ़ैन होना बनता भी है। और ये जो अपनी गाड़ी लॉन्च करेंगे इंडिया में, ये भी 2021 के आखिर तक या 2022 के स्टार्टिंग तक आपको देखने के लिए मिल जाएगी। और ये गाड़ी ऐसे सेगमेंट में उतारी जाने वाली है जहाँ पे अर्टिगा जैसी गाड़ी अकेली मोनोपोली करे हुए बैठी है। अगर किसी को सात साढ़े सात लाख रुपये में एक बढ़िया सेवन सीटर गाड़ी चाहिए हो तो कहीं ना कहीं बंदा अर्टिगा को 100% कंसीडर करते हैं, क्योंकि रेनो की आप यहाँ पे ट्राइबर भी ले सकते हैं, but in terms of build quality या फिर लुक्स या फिर फीचर्स की बात करें या फिर रिलायबल इंजन की बात करें तो वो सारी चीज़ें देखते हुए आप लोग रेनो की तरफ ना जाके अर्टिगा की तरफ 100% जाएंगे। बट वहीं पे अगर हम मित्सुबिशी एक्सपेंडर की बात करें तो ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट रह सकता है। अगर आप इसको लेना चाहें तो मेक श्योर ले सकते हैं। प्राइसिंग की अगर बात करी जाए तो लगभग इसकी स्टार्टिंग प्राइस एक्स शोरूम रह सकती है साढ़े सात लाख रुपए से लेकर साढ़े दस लाख रुपए तक। और इसके अंदर आप लोगों को एक ही सिर्फ इंजन मिलेगा, वो भी होगा 1500 सीसी का पेट्रोल इंजन, जिससे आपको 105 बीएचपी की पावर मिल जाएगी और लगभग 140 न्यूटन मीटर के आसपास पीक टॉर्क मिलने वाला है। ट्रांसमिशन की बात करी जाए तो मैनुअल ऑटोमेटिक दोनों ही मिलेंगी और इसके अंदर आप लोग सिक्स सीटिंग वाला वेरिएंट भी ले सकते हैं एंड सेवन सीटिंग वाला वेरिएंट भी ऑब्वियसली ले ही सकते हैं।
इंफोटेनमेंट स्क्रीन इसमें आपको नाइन इंचेस तक की मिलेगी with Android Auto, Apple CarPlay and looks आपके ऊपर आप लोग बताना COMMENT डाउन करके कि क्या आप लोगों को अच्छे लग रहे हैं। टायर साइज इसके अंदर आपको आर सिक्सटीन इंचेस का मिलने वाला है, जो कि थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग है। आर सेवनटीन रहता तो थोड़ा ज़्यादा बेटर रहता। बाकी steering mounted controls, cruise control, आपको reverse parking camera, rear AC vent जैसे सारे ही फीचर्स आएंगे और गाड़ी के अंदर आपको एलईडी लाइट्स भी ऑफर करी जाने वाली हैं। नेक्स्ट कार है वी डब्ल्यू टाइगुन। बेसिकली टाइगुन एक इतनी बढ़िया गाड़ी है, आप लोगों को पता ही होगा कि भाई इस सेगमेंट के अंदर जिसमें इसको टाइगुन को उतारा जाने वाला है सब फोर मीटर में इतनी सारी गाड़ियाँ आती हैं, बहुत सारी। तो अगर आप लोग टाइगुन लेने का प्लान कर रहे हैं तो टाइगुन भी एक अच्छी गाड़ी है, एज सच गाड़ी को लेकर कोई दिक्कत नहीं है। इसके अंदर आप लोग लगा लो कि आपको कुशाक से भी थोड़ी सी बेटर लग सकती है, क्योंकि इसके अंदर जो आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो आपको प्रॉपर डिजिटल देखने के लिए मिलेगा बेस वेरिएंट से, जो एक बहुत बड़ी मतलब पॉजिटिविटी वाली बात आ जाती है। इस गाड़ी के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ पेट्रोल इंजन देखने के लिए मिलेंगे, वो भी दो, एक one point zero litre T S I और दूसरा 1.5 लीटर का टी एस I. Basically आपको टर्बो इंजन्स मिलने वाले हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एंड इस गाड़ी के अंदर फीचर्स की बात करी जाए तो आपको सब मिलेंगे। लगभग 9 इंचेस तक का इंफोटेनमेंट स्क्रीन आएगा, Android Auto, Apple CarPlay, air ventilation वाली seats, wireless mobile phone charging, keyless entry, push start stop button, आपका automatic climate control, steering mounted controls, आपका इसके अंदर क्रूज कंट्रोल भी आएगा और सनरूफ भी आपको गाड़ी के अंदर मिलने वाली है। तो मेक श्योर अच्छा प्रोडक्ट है और जो इसकी रूफ रेल्स हैं वो सिर्फ देखने की नहीं है, उनको आप लोग यूज़ भी कर सकते हैं। कुछ सामान वगैरह टो करना हो या फिर मतलब सामान वगैरह लोड करना हो तो आप वो चीज़ भी एक्सेस कर सकते हैं। अब देख लेते हैं हमारी आज की लिस्ट की next car. Next car is Tata Altroz EV. Tata ने अपनी अल्ट्रोज का ईवी वेरिएंट हुए ऑटो एक्सपो 2020 के अंदर शोकेस करा था। बेसिकली टाटा की जो नेक्सॉन ईवी आती है, अगर आपने कभी चलाई है या फिर अगर आपको चलानी है तो आप शोरूम पे जाके टेस्ट ड्राइव ले सकते हैं। बट जो लोग उसे ऑन करते हैं वो लोग ये बात जानते होंगे कि जब वो स्पोर्ट्स मोड में लगती है तो ईवी गाड़ी होने के बावजूद वो किसी भी पेट्रोल डीजल गाड़ी को ईजिली बीट कर सकती है, क्योंकि इलेक्ट्रिक कार्स के अंदर आपका गियर शिफ्टिंग नहीं होता है, ऑटोमेटिक होती है टोटली, और जो आपका इनिशियल पुल होता है वो बहुत तगड़ा होता है, क्योंकि इन गाड़ियों के अंदर जो टॉर्क होता है वो बहुत ही ज़्यादा हाई होता है, बहुत ही ज़्यादा मैक्सिमम होता है, जिससे कि गाड़ी को पुल करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी रहती है। अगर मैं अल्ट्रोज ईवी की बात करूँ तो इसके अंदर आप लोगों को प्रॉपर लिथियम आयन बैटरी का सेटअप मिलेगा, जिप्ट्रॉन मोटर आने वाली है और वो भी काफ़ी बढ़िया स्पेसिफिकेशन के साथ 11.2 किलोवाट की लिथियम आयन बैटरी मिलेगी, जिसकी टाटा आपको 8 साल की वारंटी देता है। 1 से 1.5 लाख रुपए की आपको दिल्ली गवर्नमेंट सब्सिडी भी देती है। एंड उसके अलावा गाड़ी प्रॉपर ऑटोमेटिक रहती है तो चलाने में काफ़ी ज़्यादा सहूलियत, कंफर्ट, कन्वीनियंस सारी ही चीज़ें आपको इसके अंदर मिलने वाली हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ईवी आ रही है तो क्या बिल्ड क्वालिटी वगैरह सेम रहेंगी? बिल्ड क्वालिटी, डिज़ाइन सारी चीज़ें सेम रहने वाली हैं, बस थोड़ा बहुत डिफरेंस होगा। एक तो न्यू कलर्स आ जाएंगे एंड ईवी की ब्रांडिंग मिल जाएगी, और उसके अलावा आपको गाड़ी के अंदर इंडिकेटर चेंज हो जाएगा। आरपीएम की जगह पे आपका फ्यूल, जहाँ पे आप लोग फ्यूल वगैरह देखते हैं वहाँ पे आप लोगों को आपका चार्जिंग मीटर मिल जाएगा और आपको गाड़ी के अंदर रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम भी मिलेगा। जैसे कि आप पहाड़ों से उतार रहे हैं और आप ब्रेक्स अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी जो बैटरी है वो ऑटोमेटिकली रिचार्ज भी होती रहती है। इसको रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम कहा जाता है।
90 डिग्री तक ओपन होने वाले डोर्स हों या फिर आपका climate control, steering mounted controls, आपकी सारी ही चीज़ें इसके अंदर मिलने वाली हैं। तो एज सच आप इसको ले सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अब काफ़ी लोग ऑटोमेटिक गाड़ी तो लेना पसंद करते हैं, बट ईवी लेते टाइम ये सोचते हैं कि यार अगर कभी कल के दिन को गाड़ी ख़राब हो गई तो इसको नॉर्मल मैकेनिक ठीक नहीं कर पाएगा, रोड पे मैं कहाँ चार्ज करूँगा, क्या चार्जिंग कैपेबिलिटीज़ मिलेंगी और एसी डीसी दोनों चार्जिंग सपोर्ट करेगी या नहीं। एसी डीसी चार्जिंग मतलब होता है आपका फास्ट चार्जिंग और नॉर्मल जो आप अपना घर में चार्ज करते हैं आठ दस घंटे ग्यारह घंटे वाली वो वाली चार्जिंग। तो गाइज़ इसको देखो ऐसा है कि अभी ईवीज़ को इतना ज़्यादा मतलब लोग नहीं परचेज़ कर रहे हैं, बट आने वाले टाइम में सिर्फ ईवीज़ ही नज़र आने वाली हैं। तो इस गाड़ी को लेकर ऐसी कोई टेंशन वाली बात नहीं, क्योंकि टाटा का एक काफ़ी बड़ा सक्सेसफुल प्रोडक्ट नेक्सॉन है जिसको लेकर कोई दिक्कत नहीं है, काफ़ी लोग उसको लेना भी पसंद करते हैं। तो वहाँ पर आपको इसके ऊपर थोड़ा सा ट्रस्ट बना सकते हो कि टाटा अल्ट्रोज़ ईवी कैसी होगी या फिर कैसी नहीं होगी। लॉन्च की बात करी जाए तो ये भी आपको 2022 के स्टार्टिंग में देखने के लिए मिल सकते हैं और हो सकता है कि 21 के एंड तक भी शायद टाटा इसको लॉन्च कर दे, क्योंकि कोविड की वजह से जो लॉन्चेज़ हैं वो कार्स के डिले होते चले जा रहे हैं, जिस वजह से आपको थोड़ा सा वेट करना ज़्यादा पड़ सकता है। अब चलते हैं आगे, देख लेते हैं आज की लिस्ट की हमारी नेक्स्ट कार और इसकी प्राइसिंग की बात करी जाए तो लगभग 10 से 11 लाख रुपए के आसपास इसकी प्राइसिंग रहने वाली है। Last car is Citroen C three Aircross. Basically आप लोग जानते होंगे सीट्रॉन कंपनी ने अपनी सी फाइव एयर क्रॉस नाम से एक गाड़ी को इंडिया के अंदर लॉन्च करा है, जो कि 30 लाख रुपए के प्राइस पे आती है। वहाँ पे मुझे नहीं लगता कि इंडियंस उसको इतना ज़्यादा पसंद करेंगे, बट ये एक एंट्री लेवल गाड़ी रह सकती है, वही अगेन स्विफ्ट वाले सेगमेंट में आएगी। आप इस गाड़ी के साथ जा सकते हैं क्योंकि इसके अंदर आप लोगों को HATCHBACK वाले मज़े भी आ जाएंगे और HATCHBACK के साथ साथ आपको इस गाड़ी के अंदर एसयूवी वाली फील भी आ जाएगी, क्योंकि रूफ रेल्स वगैरह सारी चीज़ें हैं और सीट्रॉन कंपनी की गाड़ियाँ तो फीचर्स भी आपको काफ़ी अच्छे मिलेंगे और स्पेशली प्रीमियमनेस को लेकर आपको कहीं पे भी सोचना नहीं पड़ेगा। अगर मैं इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो इसकी स्टार्टिंग प्राइस रह सकती है आपकी लगभग पाँच लाख रुपए से लेकर टॉप एंड वेरिएंट आपका साढ़े आठ लाख रुपए तक आपको एक्स शोरूम मिल जाएगा। फाइव सीटर गाड़ी रहने वाली है और इंजन ऑप्शन भी इसके अंदर 1.0 और 1.2 लीटर का आएगा। डीजल इसके अंदर आपको मुश्किल देखने के लिए मिलेगा, हालांकि ग्लोबली तो इसके अंदर फीचर्स भी बहुत सारे आते हैं, जैसे कि सनरूफ हो गई, काफ़ी सारे ऑफ रोडिंग के मोड्स हो गए, बट इंडिया के अंदर आपको जहाँ तक है सिर्फ सनरूफ मिलेगी, काफ़ी सारे मोड्स मिल पाना इसके अंदर पॉसिबल नहीं है। बाकी नॉर्मल जितने फीचर्स होते हैं कनेक्टिविटी के, या फिर पुश स्टार्ट स्टॉप बटन हो, या फिर इंफोटेनमेंट स्क्रीन हो, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल हो, फॉग लैंप, यूएसबी वाली charging ports, wireless mobile phone charging जैसे सारे फीचर्स इसके अंदर आ जाएंगे और आप काफ़ी सारी चीज़ें अपने इंफोटेनमेंट के थ्रू एक्सेस कर पाएंगे। जैसे कि जीप के अंदर एसी आप अपने इंफोटेनमेंट के अंदर भी एक्सेस कर सकते हैं, तो सेम वही चीज़ें इसमें भी आपको मिल जाएंगी। तो ये गाड़ी भी आपको 2021 के आखिर तक देखने के लिए मिल सकती है। तो करते हैं आज के इस वीडियो को फिनिश। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, कुछ पूछना हो तो COMMENT कर देना।